दोस्तों, नथिंग ने इंडियन मार्केट में अपना new smartphone nothing phone one को लॉन्च कर दिया है। और आप अगर इस स्मार्टफोन को लेने का सोचे हैं तो बिल्कुल भी मत लीजिए, क्योंकि लेंगे तो सिर्फ आप फंसेंगे। और ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, इस वीडियो में क्लियर पता चल जाएगा। लेकिन आप अगर डिसाइड कर चुके हैं कि नहीं कुछ भी हो मुझे ये फ़ोन लेना ही है, तो भी ये वीडियो आपके लिए बहुत खास होने वाला है, क्योंकि बहुत सारा इंपॉर्टेंट बात इस फ़ोन से रिलेटेड मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इस फ़ोन के लुक एंड डिज़ाइन का। तो दिखने में ये फ़ोन लुक एंड डिज़ाइन में बहुत ज़्यादा मतलब बढ़िया है, अच्छा है। पीछे से ट्रांसपेरेंट है और बहुत सारा एलईडी लगा हुआ है। तो मतलब ये फ़ोन जो है थोड़ा दिवाली वाला फीलिंग आपको देगा और बहुत सारा एलईडी लाइट की वजह से ये स्मार्टफोन थोड़ा यूनिक है, दिखने में हो जाता है। और सबसे खास बात इस स्मार्टफोन का यही है कि ये दिखने में बहुत ज़्यादा यूनिक है। वहीं इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले का बात करें तो इसमें 6.5 इंच का एक OLED डिस्प्ले मिल रहा है, जो कि 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आता है और इसमें एच डी आर टेन प्लस का सपोर्ट मिलता है और ये 10 बिट कलर वाला डिस्प्ले है। और इस डिस्प्ले में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिल जाएगा और ये कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास के प्रोटेक्शन के साथ आता है और इसमें 1200 नीट्स तक का ब्राइटनेस मिल जाएगा। तो डिस्प्ले के मामले में ये फ़ोन बढ़िया है। वहीं इस, इस स्मार्टफोन के बैक साइड में भी आपको गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन मिल जाएगा। तो आगे और पीछे दोनों साइड से गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन दिया गया है। वहीं इसके प्रोसेसर का बात करें तो इसमें Snapdragon seven seventy eight G plus processor मिल रहा है, जो कि सिक्स नैनोमीटर फैब्रिकेशन पे बना है, परफॉर्मेंस में ठीक ठाक रहेगा। और इसके AnTuTu Score का बात करें तो ये लगभग छः लाख तक का स्कोर कर लेता है। और इसका स्टोरेज और रैम टाइप का बात करें तो इसमें L P D D R five RAM, U F S three point one वाला स्टोरेज मिलता है और डुअल स्टीरियो स्पीकर के साथ यह स्मार्टफोन आता है। और इसके बैटरी डिपार्टमेंट की बात करें तो इसमें पैंतालीस सौ एम एच का बैटरी मिलता है और ये तैंतीस वाट के फास्ट चार्ज को ये फ़ोन सपोर्ट करता है। इस स्मार्टफोन में पंद्रह वाट का वायरलेस चार्ज और पाँच वाट का रिवर्स चार्ज ये दोनों मिल जाता है इस स्मार्टफोन में। एक इंपॉर्टेंट बात आपको बता दें कि जब दो नथिंग फ़ोन आपके पास हो तो एक नथिंग फ़ोन को दूसरे नथिंग फ़ोन पर रखने पर जो दूसरा नथिंग फ़ोन होगा वो चार्ज होगा। मतलब ये भी एक थोड़ा सा यूनिक फीचर ये स्मार्टफोन का है कि दो नथिंग फ़ोन है तो एक को दूसरे पर रखेंगे तो एक फ़ोन चार्ज भी होने लगेगा। और इस स्मार्टफोन में आपको four G plus carrier aggregation का भी सपोर्ट मिलता है और वाइड वन एल वन का भी सपोर्ट मिलता है। वहीं कैमरा का बात करें तो इसमें 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिलता है, जिसमें कि सोनी के I M X seven double six वाला सेंसर मिल जाता है। और साथ ही साथ 50 मेगापिक्सल का इसमें अल्ट्रा वाइड कैमरा मिलता है और उसी में मैक्रो कैमरा भी मिल जाएगा। तो 50 मेगापिक्सल का जो अल्ट्रा वाइड कैमरा है उसी में मैक्रो कैमरा भी दिया गया है। 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिल जाएगा, जिसमें कि सोनी का I M X four seven one वाला सेंसर यूज़ किया गया है। वहीं इसका कनेक्टिविटी का बात करें तो ये फाइव जी कनेक्टिविटी के साथ आता है, जिसमें कि टोटल 12 बैंड का सपोर्ट मिलता है और dual four G VoLTE, WiFi calling, WiFi six, Bluetooth five point two और एन एफ सी, ये सब इस स्मार्टफोन का कनेक्टिविटी है। वहीं इस स्मार्टफोन में आपको थ्री पॉइंट फाइव में का हेडफोन जैक नहीं मिलेगा, इसमें कोई चार्जर नहीं मिलेगा और इस स्मार्टफोन में आपको बैक केस जो हर स्मार्टफोन में देखते हैं वो भी इस स्मार्टफोन में नहीं मिलने वाला है। और ये स्मार्टफोन I P fifty three certification के साथ आएगा और इसका वेट का बात करें तो ये one ninety three point five gram इसका वेट आने वाला है। वहीं इस स्मार्टफोन के प्राइस का बात करें तो इसका जो बेस वेरिएंट है eight G B RAM one twenty eight G B storage, उसका प्राइस बत्तीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया रखा गया है। अब बात करते हैं आखिर ये स्मार्टफोन आपको क्यों नहीं लेना चाहिए। तो देखिए, सबसे पहले इसमें थ्री पॉइंट फाइव एम एम का हेडफोन जैक तो देना चाहिए था। न्यू ब्रांड है भैया, आप स्टार्टिंग में ही इतना कर क्यों दिखा रहे हो? थ्री पॉइंट फाइव एम एम का हेडफोन जैक दे देते तो क्या होता। उसके बाद चार्जर भी बॉक्स में नहीं दे रहे हो और चार्जर जो अलग से मिल रहा है वो पैंतालीस वाट का दे रहे हो, जबकि फ़ोन सपोर्ट कर रहा है मात्र तैंतीस वाट का ही। ये तो दिन दहाड़े धोखाधड़ी जैसा लग रहा है कि मतलब फ़ोन सपोर्ट कर रहा है तैंतीस वाट का और दे रहा है पैंतालीस वाट का। इसका क्या सेंस, कोई मतलब ही नहीं बनता है। मतलब ना कोई सिर है ना को, कोई पैर है, ये मतलब कि ये पैंतालीस वाट का चार्ज देने का। दूसरा चीज़ कि आप सिर्फ दो सिम ही लगा सकते हो इस स्मार्टफोन में, एटलीस्ट हाइब्रिड सिम स्लॉट तो देना चाहिए था। भैया ये न्यू ब्रांड हो, आप न्यू स्मार्टफोन लॉन्च कर रहे हो, मार्केट में कुछ अच्छा तो करो, कुछ यूनिक करने जा रहे हो, ठीक है, माने कि लुक एंड डिजाइन ये सब में यूनिक कर रहे हो, तो कम से कम हाइब्रिड सिम स्लॉट तो देते, वो भी नहीं दिया गया। उसके बाद बत्तीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया यानी कि तैंतीस हज़ार रुपया में आप Snapdragon seven seventy eight G plus दे रहे हो, जो कि ये प्रोसेसर बाईस से पच्चीस हज़ार रुपया तक का स्मार्टफोन में मिल जा रहा है, और ये प्रोसेसर बत्तीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया में भैया मतलब कैसा। चलो ये हम माने कि आपका डिस्प्ले बढ़िया है, फ़ोन का कैमरा बढ़िया है, कनेक्टिविटी अच्छा है, ओवरऑल ये सब चीज़ें ठीक है। और दूसरा चीज़ कि मात्र तैंतीस वाट का फास्ट चार्ज दे रहे हो, कम से कम पैंसठ वाट का तो चार्ज आपको देना चाहिए था। और उसके बाद जब हम टोटल प्राइस को अगर ऐड करते हैं, जब एक बंदा इस स्मार्टफोन को परचेज करेगा तो चार्जर भी परचेज करेगा, इसका बैक कैश भी परचेज करेगा और इसका स्क्रीन गार्ड भी परचेज करेगा ही करेगा। तो टोटल का जब हम प्राइस ऐड करते हैं तो चौदह सौ निन्यानवे रुपये का इसका चार्जर मिलेगा, चौदह सौ निन्यानवे रुपये का इसका बैक कवर मिलेगा और नौ सौ निन्यानवे रुपये का इसका स्क्रीन गार्ड मिलेगा। और टोटल प्राइस जब हम ऐड करते हैं इस स्मार्टफोन का तो छत्तीस हज़ार नौ सौ छियानवे रुपया पड़ रहा है। भैया सोचो, मतलब छत्तीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया में ये स्मार्टफोन कितना मतलब महंगा है और मतलब बिल्कुल भी लेने लायक है ही नहीं। हाँ, आपको अगर कोई अलग सा टेस्ट मतलब चाहिए, कोई न्यू फ़ोन चाहिए जो कि थोड़ा यूनिक हो, मतलब अलग सा टेस्ट को एंजॉय करना है, तो इसे परचेज कर सकते हैं और आपको पैसा का कोई दिक्कत ही नहीं है, पैसा कोई मैटर ही नहीं आपके लिए करता है, तो बिल्कुल इसको आप मतलब टेस्ट कीजिए। लेकिन जिनके लिए पैसा बहुत ज़्यादा मैटर करता है, भूल के भी इसे परचेज ना कीजिए, क्योंकि परचेज करके बिल्कुल भी मतलब छत्तीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये लाख ये स्मार्टफोन बिल्कुल है ही नहीं। चलो इसका डिस्काउंट भी मान लेते हैं कि इसमें दो हज़ार रुपये के H D F C bank का डिस्काउंट मिल रहा है, फिर भी ये स्मार्टफोन आपको चौंतीस हज़ार नौ सौ छियानवे रुपया पड़ेगा। लेकिन हर इंसान के पास H D F C bank का क्रेडिट कार्ड कहाँ से अवेलेबल रहेगा, फिर भी ये स्मार्टफोन बहुत ज़्यादा महंगा पड़ा है। ये स्मार्टफोन अट्ठाईस से उनतीस हज़ार रुपया तक में अगर आता तो ही ये ठीक ठाक था, वैसे बिल्कुल भी ठीक ठाक नहीं है। इसमें एटलीस्ट स्नैपड्रैगन एट हंड्रेड सेवेंटी या ट्रिपल एट मिलना मतलब नेसेसरी था। मेरे समझ से आप इस स्मार्टफोन को इतने प्राइस में मत लेने जाइए, आप चले जाइए I Q nine S E के साथ या फिर आई क्यू नियो सिक्स के साथ ज़्यादा बेस्ट रहेगा। इतने प्राइस पे इस स्मार्टफोन को भूल के भी मत परचेज कीजिए। अट्ठाईस से उनतीस हज़ार रुपया तक में किसी तरीके का अगर जुगाड़ लगा कर अगर मिल रहा है तो लीजिए। वैसे इस वीडियो में इतना ही, मुझे जो सही लगा मैं बता दिया हूँ। इतने प्राइस में भूल के भी मत लीजिएगा, मैं यही कहूँगा। बाद बाकी आपकी मर्जी। Thank you so much for watching this video.